गुड मॉर्निंग, सत श्री अकाल, राम राम, केम छो दोस्तों। मैं अजय सिंह जाखड़, MD AGRIMENTORS, और आज आपके साथ एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक। जैसा कि आप जानते हैं आजकल चाहे NABARD की बात करें या फिर IBPS-AFO या आपका RRB-SO या जितने भी आपके एग्रीकल्चर के कॉम्पिटिटिव एग्जाम हैं उनमें एक बर्निंग टॉपिक है आपका protected cultivation. Protected cultivation क्यों इंपॉर्टेंट है? क्योंकि इसके अंडर में अगर हम बात करते हैं तो चाहे वो आपका Precision Farming हो, चाहे वो आपका यहाँ पर, ग्रीनहाउस, Polyhouse, या फिर अगर हम बात करते हैं यहाँ पर तो आपका जिस कल्टीवेशन के अंडर में या फिर एक आप एक प्रोटेक्टेड एनवायरनमेंट के अंडर में जब आप कल्टीवेशन करते हो तो उसमें आपका किस प्रकार से वो बेटर होता है एक नॉर्मल आपके एनवायरमेंटल कंडीशन के रिस्पेक्ट में। देखो इसके बहुत सारे कारण होते हैं। सबसे पहले जानते हैं कि protected cultivation का मतलब क्या होता है। देखो protected cultivation का मतलब ये है कि कोई भी कल्टीवेशन ऐसी की जा रही है जिसमें आपका एनवायरमेंटल कंडीशंस को कंट्रोल किया जा रहा है। अब ये कंट्रोल्ड किस हद तक की जा रही है वो डिपेंड करता है कि हम मेथड कौन सा यूज करते हैं। या protected cultivation में ऐसा भी हो सकता है कि हम कोई एक्स्ट्रा एफर्ट लगा के या फिर डिफरेंट टाइप ऑफ टेक्नोलॉजीज को यूज करके कैसे हमारे एफर्ट्स को कम कर रहे हैं, कैसे हमारी जो वर्कलोड है उसको हम कम कर रहे हैं, या नई टेक्नोलॉजी को यूज करके आप जो है इनपुट कॉस्ट को कैसे डिक्रीज कर पा रहे हैं। So that all things come under the protected cultivation. ठीक है, सबसे पहले जानते हैं कि इसके बेनिफिट्स क्या-क्या हो सकते हैं। तो देखो सिंपल सी बात है, अगर आपका इनपुट कॉस्ट कम हुआ तो इनपुट कॉस्ट कम होने से क्या होगा, आपका यहां पर, अ, ओवरऑल जो आपका प्रॉफिट है वो क्या होने वाला है, इंक्रीज होने वाला है। सेकंड थिंग, आपकी एनवायरमेंटल कंडीशन किसी भी चीज को इफेक्ट नहीं कर रही है, तो उसकी वजह से क्या होगा कि एनवायरमेंट के अंदर इंसेक्ट है, डिजीज है, बहुत सारे आपके यहां पर जो पैरामीटर्स होते हैं वो कहीं ना कहीं क्वालिटीज को खराब कर देते हैं, तो आपकी बेटर क्वालिटीज यहां से क्या होने वाली है, प्रोडक्ट की प्रोड्यूस होने वाली है। अब अगला क्या रहता है, अगला ये रह सकता है कि जैसे मान के चलिए कोई भी प्रोडक्शन आप कर रहे हो, बाहर एनवायरमेंट में कभी भी आपका एनवायरमेंटल कंडीशन बारिश आ सकती है, तूफान आ सकता है, लेकिन जब आप protected cultivation यानी कि आप इनर हाउस में उसको कल्टीवेशन करते हो तो उस समय वहां पर आप मैनेज कर सकते हो। तीसरा, आप अगर बाहर कल्टीवेशन कर रहे हो उस समय आप जो है उसके अंदर कभी भी कल्टीवेशन नहीं कर सकते हो। That will totally depend on the seasonal class, seasonal classification, और आपको क्रॉप को ग्रो भी उसी प्रकार से करना पड़ेगा। लेकिन protected cultivation है तो आप एनवायरमेंट को चेंज करके कभी भी कल्टीवेशन प्रैक्टिसेस कर सकते हो, यानी कि ऑफ सीजन कल्टीवेशन भी जो है आपका लिया जा सकता है। चलिए वन बाय वन जानते हैं कि कैसे आपके जो है protected cultivation बेटर हो सकता है। तो मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया कि protected, protected cultivation की अगर हम बात करें तो इसमें होता क्या है, इसमें उन टेक्निक को यूज करके प्लांट की सराउंडिंग को चेंज करके आप जो है उसके अंदर क्या करते हो, वहां पर पूरा का पूरा उसके अंदर आपकी चाहे, और खासकर इसमें अगर हम बात करें ना ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है कि protected cultivation में आप मेनली कौन सी क्रॉप को ग्रो करवाते हो, जो आपकी यहां पर हॉर्टिकल्चर या फिर जो महंगी क्रॉप्स होती हैं उनको ही ग्रो करवाते हो। लाइकवाइज आपका अगर हम देखते हैं यहाँ पर तो सीरियल्स वगैरह को इनमें ज्यादातर ग्रो नहीं करवाया जाता। कारण क्या होता है, क्योंकि जितनी इसकी कॉस्ट आने वाली है उतना वहां से आपको इनकम नहीं मिलने वाली। तो ज्यादातर यहां पर क्या होता है, जो आपकी हॉर्टिकल्चर क्रॉप्स हैं, वेजिटेबल्स हैं, या आपका यहां पर अगर हम बात करें तो फ्लावर क्रॉप को आप इसमें ग्रो करवा सकते हैं। ठीक है, चलिए नेक्स्ट अगर हम बात करें यहाँ पर तो इसमें आपके हाउस या फिर आपके अगर हम बात करें protected cultivation में क्या क्या आप ग्रो करवाते हो, किस किस मतलब टाइप के हाउस होते हैं, तो वो चाहे ग्रीन हाउस हो, प्लास्टिक हाउस हो, क्लोथ हाउस हो, या फिर आपका नेट हाउस या शेड हाउस, ये सारे जो है आपके किसके अंडर में आते हैं, protected cultivation के अंडर में आते हैं। चलिए उसके बाद जानते हैं यहाँ पर कि protected cultivation कारण क्या है कि हम यूज क्यों करते हो। तो मैंने ऑलरेडी यहां पर बताया, सबसे पहले आपका क्या है कि बेटर क्वालिटी ऑफ प्रोडक्शन आपको यहां पर मिलता है। दूसरा यहां पर है हायर प्रोडक्टिविटी। देखो एनवायरमेंटल कंडीशन को आपने कंट्रोल करके क्या कर लिया, यहां पर क्वालिटीज को भी आपका कंट्रोल कर लिया, प्लस आपका प्रोडक्शन या प्रोडक्टिविटी को भी आपने क्या किया है, पर यूनिट आपका एरिया जो है उससे प्रोडक्शन जो आने वाला है वो ज्यादा आपका आने वाला है। तीसरा आपका यहां पर nursery raising and hardening of plant. What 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 does it mean? इसका मतलब ये है कि यहां पर आपका जो हार्डनिंग ऑफ प्लांट का मतलब क्या होता है, मतलब कोई भी प्लांट आपका है नॉर्मल कंडीशन में अगर आप बात करोगे तो उस केस में क्या होता है कि वो प्लांट अपना सर्वाइव नहीं कर पाता है। लेकिन नर्सरी में क्या होता है आपको पता होगा, पहले नर्सरी में उसको ग्रो करवा के बाद में फील्ड में ट्रांसप्लांट किया जाता है। और खासकर जब भी आप ये शेड नेट हाउस बनाते हो या फिर अगर हम बात करें ये जो polyhouse बनाए जाते हैं, ये इनिशियल डेज में आपके प्लांट को प्रोटेक्ट प्रोटेक्शन देने के लिए बनाए जाते हैं। आपने देखा होगा कई बार जो है इनिशियल डेज में उसको प्रोटेक्शन देते हैं, बाद में उसको नहीं देते। कारण क्या होता है, कारण ये होता है जब प्लांट बहुत छोटा होता है ना, उस समय उसको नर्सरी टाइम में बहुत ज्यादा केयर की रिक्वायरमेंट होती है, इसीलिए हम जो है उसको वहां पर प्लांट को पूरा का पूरा वेल क्वालिटी मैनर के अंदर उसको जो है प्रोडक्शन करने का काम करते हैं। तो उसी कंडीशन को आपका यहाँ पर हार्डनिंग ऑफ प्लांट जो है बोला जाता है। उसके बाद अगर हम बात करते हैं तो आपका यहाँ पर better insect and disease control, already मैंने डिस्कस किया था अभी कि आपका इंसेक्ट और डिजीज को कंट्रोल किया जा सकता है, आपके पेस्टिसाइड्स को यहां पर क्या किया जाएगा, कम यूज किया जाएगा। क्यों? क्योंकि protected cultivation है, इंसेक्ट वगैरह आने के चांसेस बहुत ज्यादा कम हो जाएंगे, या फिर बाहर से कॉन्टेमिनेशन के चांसेस जो रहेंगे वो भी आपके क्या हो जाएंगे, कम हो जाएंगे। तो हमें ऑलरेडी यहां पर पेस्टिसाइड्स को यूज करना क्या पड़ जाएगा, कम करना पड़ेगा या कम हम कर लेंगे। नेक्स्ट है आपका ऑफ सीजन कल्टीवेशन, यानी कि जब आपका विंटर सीजन की क्रॉप है तो उसे आप समर में लगा सकते हो, समर जो क्रॉप है वो आपका विंटर में ग्रो करवाया जा सकता है, जैसे कि आपका एनवायरमेंट को कंट्रोल करके। Efficient use of resource, already बता चुका हूं कि आपका यहां पर मिनिमम आपका यहां पर रिसोर्स का यूज होगा, जितना आपको रिक्वायर्ड है उतना ही यहां पर यूज होगा।
आपका जो है मैक्सिमम यहां पर यूज नहीं होगा। इससे फायदा क्या होने वाला है कि आपका एनवायरमेंट तो प्रोटेक्ट होगा ही होगा, प्लस आपके यहां पर इनपुट कॉस्ट भी क्या होने वाली है, डिक्रीज होने वाली है। नेचुरल रिसोर्स का आप प्रॉपरली क्या कर पाओगे, यूज कर पाओगे। किसकी हेल्प से? आपका protected cultivation की हेल्प से। उसके बाद अगर हम बात करते हैं तो इसमें आप क्या-क्या करते हो, तो देखो वाटर मैनेजमेंट या फिर बाकी सारी चीजें मैनेज की जाती हैं। चाहे ये वाटर मैनेजमेंट का मैंने छोटा सा आपको एग्जांपल देके बताया है कि किस प्रकार से आप वाटर यहां पर क्या करते हो, मैनेज करते हो, ठीक है। ये आपका आउटर कंडीशन है, लेकिन इसी प्रकार से आप क्या करते हो, उसको इनर कंडीशन के अंदर आप जो है नॉर्मली कंट्रोल कर सकते हो, कितना वाटर देना है, कब वाटर देना है। और इसमें क्या होता है, आपका different different cost of cultivation के बेस पे, उसके एक्टिव कूलिंग या फिर आपका पैसिव कूलिंग के बेस पे, देखो ये बहुत सारी चीजें हैं जिसके बेस पे हम क्लासीफाई करते हैं, है ना। जितना वही चीज है ना कि कोई भी चीज जितनी महंगी होती जाएगी उतना ही वहां पर, अब देखो इस रिस्पेक्ट में बहुत सारी चीजें आपका अलग हो जाती हैं, लेकिन मैं क्या बोल रहा हूं, आप मतलब कोई भी महंगी गाड़ी लेके आते हो तो उसके अंदर फीचर्स आपके इंक्रीज होते जाते हैं ना, उसी प्रकार से यहां पर भी आपका protected cultivation करते हो तो जितने आप पैसे ज्यादा लगाते हो, जितना आपका जो है आप ज्यादा पैसा लगाते जाओगे उतना ही वहां पर क्या होता जाएगा, आपका प्रोटेक्शन भी आपका इंक्रीज होता जाएगा, प्लस आपका यहां पर प्रोडक्टिविटी इंक्रीज होता जाएगा, प्लस अगर हम बात करें तो वहां पर आपकी जो एनवायरमेंटल कंडीशन है वो भी आपकी यहां पर टाइम टू टाइम आप चेंज कर सकते हो, उसको पूरा का पूरा सिस्टमेटिकली जो है कंट्रोल किया जा सकता है, ठीक है। चलिए अब यहां पर आपका जानते हैं सबसे पहले Precision Farming. देखो Precision Farming का मतलब क्या है, मैंने यहां पर इस वर्ड को क्यों लिया, क्योंकि कारण क्या होता है, Precision Farming का मतलब क्या है। Precision Farming का मतलब है जो आपकी यहां पर एडवांस टेक्नोलॉजीज है, जो आपकी यहां पर एडवांस इंफॉर्मेशन एंड टेक्नोलॉजी या आईटी सेक्टर को यूज करते हुए आप जब फार्म को मैनेजमेंट करते हो, फार्म के अंदर जो डिफरेंट आपके रिसोर्स हैं उनको आइडेंटिफाई करते हो, उनको एनालाइज करते हो, वहां कोई प्रॉब्लम आ रही है उसको एनालाइज करने का काम किया जाता है, तो उसको यहां पर आपका जो है आ, रिसोर्स का प्रॉपर ऑप्टिमम यूज करते हुए और आपका मैक्सिमम प्रोडक्शन यहां से लिया जाता है, तो वो आपका। और दूसरा यहां पर जो लैंड रिसोर्स है उनका प्रॉपर यूटिलाइजेशन भी किया जाता है। ऑलरेडी मैंने एक वीडियो के अंदर डिस्कस किया था कि Precision Farming में आप करते क्या हो। Precision Farming में आप जीपीएस, जीआईएस या फिर आपका रिमोट सेंसिंग, इन सभी टेक्नोलॉजीज को यूज करके आप क्या करते हो, फील्ड में अपना क्रॉप प्रोडक्शन करने का काम करते हो। तो Precision Farming का मतलब क्या है, प्रिसाइज। प्रिसाइज का मतलब क्या होता है कि आपका प्रिसाइजली यूज करके रिसोर्स को मैक्सिमम जो आउटपुट लिया जाता है वो यहां पर Precision Farming से मतलब रहता है। अब Precision Farming के अंदर आप जो करते हो यहां पर, ये जितना होता है कि इन आपका यहां पर मैक्सिमम जो है टेक्नोलॉजी को यूज करके हाई रिटर्न जो है वो कॉस्ट आपका लिया जाता है। और ऑब्वियस सी बात है, जब आपकी बात आती है किसकी, यहां पर ग्रीन हाउस की, तो ग्रीन हाउस के अंदर भी आप Precision Farming जो है करने का काम करते हो। कैसे करते हो? क्योंकि ग्रीन हाउस के अंदर क्या होता है, आप इन सभी टेक्नोलॉजी जो यहां पर आ रही है, इन टेक्नोलॉजीज को एक अच्छे तरीके से, एक अच्छे मैनर के अंदर जो आपका हाई कॉस्ट ग्रीन हाउस होता है उसके अंदर इन सभी टेक्नोलॉजीज को यूज किया जाता है। ठीक है, तो ये इसीलिए मैंने इसको यहां पर बताने का काम किया। और एक्चुअल में आपको पता है आज हमारे इंडिया के अंदर क्या है, फ्रेगमेंटेड लैंड होल्डिंग साइज है। और फ्रेगमेंटेड लैंड होल्डिंग साइज होने की वजह से क्या है कि आज हम प्रोडक्शन जो है वो उतना इफेक्टिवली नहीं कर सकते। क्यों? क्योंकि लैंड फ्रेगमेंटेड है। तो यहां पर क्या करना पड़ेगा, हमारे पास जितना लैंड अवेलेबल है उसी पे मैक्सिमम आपका यहां पर आउटपुट आपको लेना पड़ेगा। और अगर आप पेस्टिसाइड, फर्टिलाइजर इनको अगर ज्यादा डालोगे तो क्या होने वाला है, आने वाले टाइम में आपका एनवायरमेंट पोल्यूट होने वाला है। तो इससे बेटर क्या है कि आप Precision Farming कीजिए। Precision Farming करने से क्या होगा कि आपका, अब देखो यहां पर क्या है, एक नॉर्मल फार्मर के लिए ये चीज करना पॉसिबल नहीं है। डे वन से ये चीज कर पाए ऐसा पॉसिबल नहीं है, लेकिन वन बाय वन अगर वो धीरे धीरे इस चीज में प्रोग्रेस में आता है तो वो आराम से इन चीजों को अडॉप्ट कर सकता है। क्यों? क्योंकि एक दिन से सब कुछ नहीं होता, आपका वन बाय वन जो है इसको अडॉप्ट करना पड़ेगा। ठीक है, तो यहां पर क्या बोला जा सकता है, ये बोला जा सकता है कि इंडिया के अंदर आपका लैंड होल्डिंग साइज छोटा है, फार्मर स्मॉल एंड मार्जिनल है, तो वो कैसे अडॉप्ट कर पाएगा इन टेक्नोलॉजी को। देखो बिल्कुल सही बात है, लेकिन अगर हम बात कर रहे हैं यहां पर तो आपको पता होगा गवर्नमेंट जो है वो बहुत सारी चीजों के लिए, चाहे वो आपका ड्रिप इरिगेशन है, स्प्रिंकलर इरिगेशन है, ग्रीन हाउस है, आपका शेडनेट हाउस है, Polyhouse है, इनके लिए क्या कर रही है गवर्नमेंट, सब्सिडीज दे रही है। और सब्सिडीज देने के साथ साथ अगर हम देखते हैं यहां पर तो आपका और भी बहुत सारे कंपोनेंट, जैसे अगर बात करें तो वन बाय वन अगर वो परचेज करता है, आपकी इनपुट कॉस्ट ऑलरेडी आप बहुत ज्यादा करते हो, उसके रिस्पेक्ट में अगर इनको थोड़ा थोड़ा बहुत अभी अगर वो यूटिलाइज करने का काम करता है, एकदम से आपका सीरियल क्रॉप को छोड़कर एकदम से आपका हॉर्टिकल्चर क्रॉप पे आने की आवश्यकता नहीं है, लेकिन डे बाय डे आपका वन बाय वन थोड़ा थोड़ा एरिया करके वो कंट्रोल में लेके आ सकता है और इस आपका फार्मिंग के ऊपर पहुंच जाएगा। तो उससे क्या हो जाएगा, उसका जो इनपुट कॉस्ट है वो बहुत कम हो जाएगा और ऑलरेडी जो है इस चीज के अंदर वो आपका नेचुरल रिसोर्स को प्रॉपरली यूटिलाइज कर पाएगा और प्रोडक्शन भी क्या कर सकता है, आपका मैक्सिमम कर सकता है। ठीक है, चलिए इसके बाद अगर हम बात करें तो ग्रीन हाउस टेक्नोलॉजी क्या है। तो ग्रीन हाउस टेक्नोलॉजी सिंपल सी बात है कि आपके जितने भी रिसोर्सेस हैं, जितने भी नेचुरल रिसोर्सेस हैं, उनको बेस्ट वे के अंदर बेस्ट प्रॉपरली यूज करके और मैक्सिमम आउटपुट लिया जाए, वही आपका क्या होता है, ग्रीन हाउस टेक्नोलॉजी होती है। इसके अंदर आप क्या करते हो, क्लाइमेटिक कंडीशंस वगैरह को चेंज करते हो, जो कि मैंने ऑलरेडी आपको बता दिया, चाहे वो आपका टेम्परेचर कंट्रोल हो, चाहे वो प्रेसिपिटेशन हो, चाहे वो आपका कोल्ड हो, विंड हो, है ना, आपकी एक्सट्रीम अगर क्लाइमेटिक कंडीशंस है उनसे प्रोटेक्ट करने का भी काम करेगा किसको, आपका क्रॉप को। ठीक है, तो वो आपकी क्या होती है, ग्रीन हाउस टेक्नोलॉजी होती है। अब एडवांटेज क्या है, फायदे क्या है, तो भाई देखो यहां पर मैंने ऑलरेडी आपको बताया, सबसे पहले जो इसका फायदा है वो आपका यहां पर हॉर्टिकल्चर क्रॉप के लिए होने वाला है। किसके लिए होने वाला है आपका यहां पर, हॉर्टिकल्चर क्रॉप के लिए। हॉर्टिकल्चर क्रॉप्स क्या है, चाहे वो आपका फ्लोरिकल्चर क्रॉप है, चाहे वो आपका वेजिटेबल्स है, या फिर आपका यहां पर जो आपके फ्रूट क्रॉप है, ठीक है। तो उन सभी को यहाँ पर क्या किया जा सकता है, आपका ग्रो करवाया जा सकता है। लार्ज ट्रीज की बात नहीं कर रहा हूं, जो नॉर्मल आपके ग्रो होते हैं उनकी बात कर रहा हूं, ठीक है। अब यहां पर उनका ईयर राउंड प्रोडक्शन किया जाता है। ईयर राउंड का मतलब क्या है कि साल के अंदर कभी भी इससे प्रोडक्शन आप ले सकते हो। क्यों? क्योंकि आपका जो कंट्रोल्ड कंडीशन होती है, कंट्रोल्ड एनवायरमेंटल कंडीशंस होती है, उससे आप प्रोडक्शन करते हो। और बाकी एडवांटेज का जो मैंने बताया तो protected cultivation वाली सारी कहानियां इसमें आ जाएगी, चाहे वो डिजीज फ्री की बात हो, एफिशिएंट यूज ऑफ आपका रिसोर्सेस हो, या फिर आपका यहाँ पर क्वालिटी प्रोडक्शन की बात हो, सारे के सारे वही चीजें आ जाएंगी। वो आपका क्या होता है यहाँ पर एडवांटेज होता है। उसके बाद अगर हम बात करें यहाँ पर तो क्लासिफिकेशन ऑफ ग्रीन हाउस, देखिए ये हमारा एक पार्ट रहेगा। अब आ, जो आज का हमारा पार्ट है वो केवल इसमें आप लास्ट इसको डिस्कस करेंगे, उसके बाद पूरा डिस्कशन तो नहीं हो पाएगा क्योंकि बहुत लंबा ये चला जाएगा। हम केवल और केवल इसके क्लासिफिकेशन में मैं आपको ग्रीन हाउस के जो टाइप है उनको एक बार दिखा देता हूं, सो that कि आप इनको रिकॉग्नाइज कर सकें और कम से कम जो बच्चे अभी इंटरव्यू देने जा रहे हैं उनके लिए ईजी हो सके कि क्या क्या टाइप है। तो मैंने इसकी मेन कहानी आपको बता दी, इसके बाद में बाकी जो पूरा का पूरा स्टडी है इसका डीप में भी हम करेंगे, लेकिन वन बाय वन अभी इसके टाइप में देखते हैं, ठीक है। इसके सेकंड वीडियो में कोशिश करूंगा कि आपके लिए जल्दी लेके आऊं विद इन टू या थ्री डेज के अंदर। लेकिन सबसे पहले इंपॉर्टेंट यह है कि आप इसको समझ लीजिए यहां से कि इसके टाइप क्या है, ताकि आपको वहां पर एग्जाम में कोई दिक्कत ना हो या इंटरव्यू में कोई दिक्कत ना हो। चलिए सबसे पहले आपका क्या है कि क्लासिफिकेशन ऑफ ग्रीन हाउस अगर करते हो तो ग्रीन हाउस जो है आपका based on shape, utility, construction, covering material या फिर आपका यहां पर कंप्यूटराइज्ड ग्रीन हाउस। चलिए वन बाय वन हम इनको जानते हैं। सबसे पहले आपका क्या है, based on the shape. Shape के बेस पे यहां पर मेनली आपका जो है अगर देखोगे आप तो आठ टाइप के हैं, lean to type, even span type, uneven span type, ridge and furrow type, saw tooth type, Quonset greenhouse, interlocking ridge and furrow type Quonset आपका ग्रीन हाउस या ground to ground green house. देखिए यहां अगर हम बात करते हैं तो देखो सिंपल सी बात है, ज्यादा मैं इसके अंदर आपको फोकस नहीं करूंगा अभी क्योंकि देखो बहुत सारी चीजें जो इनके समझाने वाली है पूरी की पूरी, लेकिन यहां पर इतना याद रखना क्योंकि ये आपका एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि क्योनसेंट जो आपका ग्रीन हाउस है वो इंडियन कंडीशन में आपका सबसे बेस्ट माना जाता है, ठीक है, इसको बेस्ट सूटेबल माना जाता है किसके अंदर, आपका इंडियन कंडीशन में। तो इस चीज को आप याद यहां पर कर सकते हैं। अब इनके आपको ना पूरा का पूरा टाइप दिखाता हूं कि किस प्रकार से one by one. Lean to type होता है वो क्या होता है, देखो ये दीवार है, इस दीवार के साथ में जो लगा हुआ है, एक साइड से लगा हुआ है लेकिन दूसरी साइड से पूरा का पूरा बना हुआ, तो ये आपका जो टाइप होता है वो क्या होता है, लीन टू टाइप आपका ग्रीन हाउस होता है। अगला में अगर हम बात करें यहां पर तो आपका है इवन स्पैन टाइप, क्योंकि अब देखो यहां पर यह पॉसिबल नहीं है कि आपको आ, खुद इस चीज को समझाया जाए, लेकिन आप इमेज देख के इसको आराम से समझ सकते हैं। देखो यहां पर क्या है कि इवन स्पैन जो टाइप होता है उसमें आपका दोनों साइड से जो ये आपका यह रहता है वो पूरा का पूरा क्या रहता है, इक्वल रहता है, तो आपका इवन इवन, ठीक है। तो ये आपका जो टाइप है वो आपका किसमें जाएगा, इवन स्पैन टाइप है ग्रीन हाउस में। उसके बाद अगर हम बात करते हैं तो आपका यहाँ पर ये भी आप देख सकते हैं इवन स्पैन टाइप में आएगा। नेक्स्ट अगर हम बात करें तो uneven span type, uneven span type में क्या था, वहां पर आपका दोनों साइड प्रॉपर थी जितनी रिक्वायर्ड थी, लेकिन यहां पर क्या है, एक साइड पूरा बहुत डीप तक जा रहा है और एक साइड आपका ऊपर तक है और साथ में एक आपका दीवार भी बना हुआ है, तो ये आपका किसमें जाएगा, अनइवन स्पैन टाइप में जाएगा। और उसके बाद हमारा सॉ टूथ टाइप, तो सॉ टूथ टाइप आपने इस टाइप का देखा होगा बहुत बार, तो ये आपका किसमें जाता है, आपका सॉ टूथ टाइप के ग्रीन हाउस में जाता है। नेक्स्ट अगर हम बात करें यहाँ पर तो आपका है क्योनसेट, जिसकी अगर मैं बात कर रहा था कि इंडियन कंडीशन में कौन सा सूटेबल ज्यादा है, तो ये आपका इंडियन कंडीशन में ज्यादा सूटेबल जो है माना, मल्टी स्पेन जो इसको माना गया है कि ये बेटर है, ठीक है। तो इस चीज को आप यहां पर याद कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद अगर हम बात करें तो यूटिलिटी के बेस पे, अब यूटिलिटी का मतलब क्या है यहां पर देखो, एक बोला गया एक्टिव कूलिंग और एक्टिव हीटिंग और एक दूसरा बोला गया आपका एक्टिव कूलिंग। ध्यान से सुनिएगा क्या होता है एक्चुअल के अंदर, जो आपका यहाँ पर एनवायरनमेंट होता है उस एनवायरनमेंट के अंदर आपका यहाँ पर पूरा का पूरा आ, देखा जाता है कि उसको हीटिंग पर्पस के लिए आप यूज कर रहे हो, क्योंकि आपकी क्रॉप जो है वो अगर हॉट एनवायरनमेंट में ग्रो होती है तो उस केस में आपको यहाँ पर एक्टिव हीटिंग करना पड़ेगा, और दूसरा है आपका एक्टिव कूलिंग। लेकिन यहां पर एक ये होता है कि आप पैसिव या दूसरा आपका है एक्टिव। पैसिव का मतलब होता है कि जिसके अंदर आपको आउटर एनर्जी की रिक्वायरमेंट नहीं पड़ती, आप जो है वहां पर आपके एनवायरमेंटल कंडीशन को कंट्रोल करने के काम नहीं करते हो, जिसके अंदर आप जो है कभी भी जो है डिफरेंट टाइप ऑफ के आपके फैन, पैड या फिर आपका कूलिंग सिस्टम या हीटिंग सिस्टम ऐसा कुछ भी नहीं लगाते हो, वो आपका क्या होता है, पैसिव सिस्टम होता है। जैसे कि आपने देखा होगा कई शेड नेट हाउस बने होते हैं, उनमें केवल क्या होता है, बाहर से ऊपर से शेड बना होता है, बाकी इंटरनली उसके अंदर कोई भी पंखा वगैरह एसी वगैरह कुछ भी उसके अंदर प्रेजेंट नहीं होता। मतलब आप बाहर से उसका एनवायरमेंटल कोई ऐसा कंट्रोल करने का यूज जो है नहीं करते हो। और दूसरा यहां पर होता है एक्टिव। एक्टिव में क्या होता है कि आप हीट को, कोल्ड को, दोनों को कंट्रोल करने का काम करते हो। तो उसी के बिहाफ पर यहां पर क्या किया गया है, क्लासिफिकेशन करने का काम है किया गया है। अभी इसके अंदर बहुत सारी चीजें हैं जो अभी आप मतलब आ, मैं एक एकदम से समझाना बड़ा मुश्किल है, क्योंकि पूरा का पूरा बड़ा एक पूरा का पूरा पार्ट है। तो हम वन बाय वन क्या करेंगे, इसके ऊपर एक अलग से पूरा वीडियो लेके आएंगे कि कैसे एक्टिव हीटिंग या एक्टिव जो आपका पैसिव हीटिंग सिस्टम है, जो आपका पैसिव सिस्टम है वो वर्क करते हैं, इनके अंदर आपका कार्बन डाइऑक्साइड सिस्टम का रेगुलेशन कैसे हो पाता है, वो सारी की सारी चीजें जो है वन बाय वन हम इसमें डिस्कस करने का काम करेंगे नेक्स्ट वीडियो में। लेकिन अभी तक जो है आप इसको समझ सकते हैं। उसके बाद है green house type based on the construction, कि कंस्ट्रक्शन के बेस पे आपका जो है इनको अलग अलग टाइप में डिवाइड किया गया। सबसे पहले वुडन फ्रेम्ड, थर्ड सेकंड आपका पाइप और थर्ड आपका जो है ट्रस फ्रेम। देखो आप जानते हैं वुडन का है तो वुडन, पाइप का है तो पाइप, है ना। तो आपने देखा होगा पाइप जो कौन सी यूज करते हो, गैल्वेनाइज्ड पाइप यूज करते हो। गैल्वेनाइज्ड, गैल्वेनाइज्ड का मतलब क्या होता है कि उसके ऊपर किसी दूसरी मेटल का भी एक कवरिंग किया जाता है जो कि रस्टिंग इफेक्ट जो है उसके ऊपर ज्यादा जल्दी नहीं आता है, ठीक है। चलिए उसके बाद अगर हम बात करें तो यहां पर आपका है green house based on the covering material. अब कवरिंग मटेरियल का मतलब है, देखो एक तो आपका ग्रीन हाउस में क्या होता है, ग्लास को आप यूज कर सकते हो। दूसरा आपका यहां पर क्या हो जाता है कि पॉलीथाइलिन सीट को यूज किया जाता है। पॉलीथाइलिन सीट के अंदर आपने देखा होगा आजकल LDP, LLDP, linear low density polyethylene, high density polyethylene, लो डेंसिटी पॉलीथाइलिन, ये आपके इस प्रकार के डिफरेंट प्लास्टिक शीट्स को यूज किया जा रहा है या प्लास्टिक फिल्म को यूज किया जा रहा है। लेकिन आजकल प्लास्टिक फिल्म की बजाय प्लास्टिक शीट को ज्यादा प्रेफर किया जाता है। प्लास्टिक शीट को ज्यादा क्यों प्रेफर किया जाता है? क्योंकि इसकी जो ड्यूरेबिलिटीज होती है वो आपकी लॉन्ग टाइम तक होती है। तो आप इसको भी आराम से बता सकते हैं जब भी आप जब डिस्कशन कर रहे हो, है ना, तो उस समय इसको बता सकते हो। उसी के साथ अगर हम बात करें तो आपका यहां पर नेट हाउस, नेट हाउस को यूज किया जाता है, ठीक है। लेकिन ये डिपेंड करता है कि आपकी यूटिलिटी क्या है, आपका पर्पस क्या है, आपके पर्पस के बिहाफ पर इस चीज में बहुत ज्यादा जो है ये कहीं ना कहीं मेंटेन करने का काम करता है। उसके बाद है based on the cost of construction. तो ये मैं ऑलरेडी बता चुका हूं आपको कि अगर एक आपका कॉस्ट बहुत ज्यादा लगाओगे तो उसके अंदर आपको एनवायरनमेंट पूरा आप चेंज कर लेते हो, एक आपका लो कॉस्ट में रखोगे तो उसमें आपका एनवायरमेंटल कंडीशन ज्यादा कंट्रोल नहीं हो पाती, नॉर्मल कंडीशन में आप कंट्रोल कर सकते हो। तो यही आपका है कि हाई कॉस्ट, मीडियम कॉस्ट या फिर आपका लो कॉस्ट ग्रीन हाउस। तो इसको आप यहां पर आप आराम से देख सकते हैं। नेक्स्ट अगर हम बात करें यहां पर तो computerised green house. Computerised green house में क्या होता है कि पूरा का पूरा सेमी ऑटोमेटिक या ऑटोमेटिक सिस्टम होता है, जिसके अंदर आपका चाहे आपकी वाटर की बात करें या फिर आपका फर्टिलाइजर्स की बात करें या फिर आपका इरिगेशन की बात करें, बाकी पूरा का पूरा ड्रोन सिस्टम होता है, उसके अंदर कैमराज वगैरह काफी होती है ना, तो उनको पूरा का पूरा एनालाइज किया जाता है, प्लांट की कंडीशंस को ऑब्जर्व किया जाता है, प्लांट के अंदर जो फोटो पीरियड इफेक्ट होता है उसको ऑब्जर्व किया जाता है। तो ये सारी बहुत सारी चीजें होती है, ठीक है। तो यहां पर अगर हम जब भी बात करते हैं इसके रिस्पेक्ट में तो ये कुछ चीजें हैं जो कि आपको यहां पर समझनी पड़ेंगी और इनको वन बाय वन आप इनके नाम से इंडिकेट कर सकते हो कि कंप्यूटराइज्ड टोटली मतलब जो ये बेस्ड होगा किसके ऊपर वो बेस्ड होगा, आपका कंप्यूटर के ऊपर बेस्ड होगा। नेक्स्ट अगर हम बात करें यहां पर तो आपका इकोनॉमिक साइज क्या होता है और इसकी डायरेक्शन क्या होती है जो बहुत इंपॉर्टेंट है। देखिए यहां पर बोला गया कि लेंथ जो होती है polyhouse की वो कितनी होती है, 25 टू 30 फीट होती है, और विड्थ जो होती है वो आपकी कितनी होती है, 4 टू 5 फीट होती है। लेकिन यहां पर बहुत इंपॉर्टेंट क्या है कि डायरेक्शन ऑफ polyhouse क्या होता है, तो ऑलवेज ईस्ट टू वेस्ट। आपका डायरेक्शन जो होगा वो क्या होगा, ईस्ट टू वेस्ट होगा, जिसके अंदर मैक्सिमम आपकी सनशाइन अवेलेबिलिटी हो सके। अब कारण पूछा जा सकता है कि इसका डायरेक्शन क्या होना चाहिए, तो ईस्ट टू वेस्ट आपका डायरेक्शन होना चाहिए। कारण क्या है कि इसकी आपकी मैक्सिमम सनशाइन की अवेलेबिलिटी हो सके। नेक्स्ट है the house should not be constructed in the shed. Shed के अंदर कभी उसको ग्रो या बनाना नहीं चाहिए। कारण क्या होता है, क्योंकि प्रॉपर सनशाइन की अवेलेबिलिटी नहीं हो पाएगी, क्योंकि हमने अभी बोला कि सनशाइन अवेलेबिलिटी प्रॉपर होनी चाहिए सो दैट लाइट वहां पर, सोलर रेडिएशन वहां पर प्रॉपर आपका पहुंच सके। और साइज आपका अलग अलग टाइप पे डिपेंड करेगा, और बाकी जो हॉटनेस या कोल्डनेस जो चीजें हैं वो आपकी पूरी पूरी डिपेंड करेगी आप किस प्रकार का हाउस जो है बनाने जा रहे हो। सो गाइज ये आपके जनरल एस्पेक्ट थे किसके रिलेटेड, protected cultivation या ग्रीन हाउस या polyhouse के रिलेटेड। लेकिन यहां पर बहुत डीप में जाएंगे तो बहुत चीजें आपको पढ़नी पड़ेंगी, और जो एग्जाम में भी बहुत सारे एग्जाम में आपका जो नॉर्मल चीजें पूछी जाती है वो यही थी, लेकिन अभी भी इसका बहुत बड़ा पार्ट रहता है। कोशिश करूंगा कि नेक्स्ट वीडियोस में इसको पूरे अच्छे से वेल मेंटेन तरीके से आपको समझा सकूं, इसका बहुत अच्छा पार्ट आपके लिए अवेलेबल लेके आ सकूं, जिससे आपको कहीं भी किसी भी प्रकार का कोई डाउट ना रहे और आपका पूरा का पूरा ग्रीन हाउस जिसके अंदर आपकी एडवांस टेक्नोलॉजीज को कैसे यूज किया जाता है, ग्रीन हाउस के अंदर आपके कार्बन डाइऑक्साइड को कैसे मेंटेन किया जाता है, या फिर आपका एक्टिव हीटिंग या फिर आपका जो पैसिव सिस्टम है उसके अंदर कैसे आप कंट्रोल कर पाते हो, वो सारा का सारा यहां पर हम डिस्कशन करने का काम करेंगे।
ग्रीन हाउस के अंदर आपकी कार्बन डाइऑक्साइड कितनी रिक्वायर्ड होती है, तो आपको बता दूं यहाँ पर 800 से लेकर 1300 आपके यहाँ पर पीपीएम जो है कार्बन डाइऑक्साइड की प्रॉपर अवेलेबिलिटी होने की वजह से डिपेंड करता है क्रॉप टू क्रॉप भी, है ना। तो उसके बिहाफ पर क्या रहता है कि उससे आपका, क्योंकि कार्बन डाइऑक्साइड नॉर्मल एनवायरनमेंट के बिहाफ अगर देखा जाए, रिस्पेक्ट में देखा जाए तो आपके ग्रीन हाउस में काफी ज्यादा होती है, जिससे प्रोडक्शन भी क्या होता है आपका ज्यादा होता है। और भी बहुत सारी चीजें हैं जो हमें मेंटेन करनी पड़ती है, टेम्परेचर मेंटेन करना पड़ता है, तो वो हम पूरा का पूरा देखेंगे। यील्ड कितना इंक्रीज कर सकते हैं, वाटर सेविंग कितना कर सकते हैं, वो भी इसके अंदर बहुत बड़ा पार्ट है रह गया। नेक्स्ट वीडियोस में हम जरूर लेके आएंगे। उससे पहले आपको बता दूं कि हम 18 मार्च से आपका एक नया बैच स्टार्ट करने जा रहे हैं। जो भी बच्चे एनरोल करना चाहते हैं, रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हो चुका है, मात्र 50 सीट्स हैं। जो भी यहां पर एडमिशन लेना चाहेगा ले सकता है, रजिस्ट्रेशन अभी भी स्टार्ट है। So guys thank you so much. जय हिंद, जय भारत।